हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा Healthy Sansaar में आपका स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड की चर्चा करेंगे। साथ ही डेली बेसिस पर खाए जाने वाले फूड आइटम्स की ग्लाइसेमिक लोड चार्ट भी दूंगी। जब भी डायबिटीज़ से संबंधित फूड की बात होती है तो दो चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। पहला ग्लाइसेमिक इंडेक्स और दूसरा ग्लाइसेमिक लोड। ग्लाइसेमिक इंडेक्स से हमें पता चलता है कि खाया गया फूड कितनी देर में ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ाता है। एक तरह से ग्लाइसेमिक इंडेक्स को हम ब्लड में ग्लूकोज के बढ़ने की स्पीड कह सकते हैं। ग्लूकोज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 100 है। इसे स्टैंडर्ड वैल्यू मानकर दूसरे फूड आइटम्स की इंडेक्सिंग 0 से 100 तक की गई है। यह एक फिक्स्ड वैल्यू है। फूड की क्वांटिटी बदलने से ग्लाइसेमिक इंडेक्स नहीं बदलता। जैसे 100 ग्राम एप्पल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 38 है और 500 ग्राम एप्पल का भी ग्लाइसेमिक इंडेक्स 38 ही होगा। जिस फूड आइटम में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा और फाइबर की मात्रा कम होती है, उनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है। यही कारण है कि जूस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है। एप्पल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 38 जबकि एप्पल जूस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 45 है। हेल्थ की दृष्टि से कम जीआई वाले फूड ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं, क्योंकि उन्हें खाने से ब्लड में शुगर धीरे-धीरे बढ़ता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स के आधार पर फूड आइटम्स को थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया है। जीरो से 55 तक वैल्यू वाले food items low glycemic index वाले फूड होते हैं। 56 से 69 के वैल्यू वाले food items medium glycemic index वाले फूड होते हैं। 70 और उससे ऊपर वाले food items high glycemic index वाले फूड होते हैं। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। लो जीआई वाले फूड आइटम्स जैसे सेब 38, ऑरेंज 43, सोयाबीन 26, चना 47, मसूर दाल 32, दूध 35, जौ 28, टमाटर 15, खीरा 15, बादाम 5, एग 0, घी 0। मीडियम जीआई वाले फूड आइटम्स गाजर 47, चुकंदर 64, पपीता 60, अंजीर 51, आम 60, मिलेट 56 टू 65, शहद 61, पॉपकॉर्न 65, चीनी 68, शकरकंद 61। हाई जीआई वाले फूड गेहूं 72, चावल 80, मैदा 80, तरबूज 72, कद्दू 75, मूसली 80, ओटमील 87, रागी 103, बेक्ड आलू 85।
ग्लाइसेमिक इंडेक्स से हमें यह तो पता चल गया कि किस स्पीड से ब्लड में शुगर बढ़ने वाला है, लेकिन ब्लड में शुगर का लेवल कितना बढ़ने वाला है यह पता नहीं चलता। इसके लिए ग्लाइसेमिक लोड की ज़रूरत पड़ती है। किसी भी फूड आइटम्स का ग्लाइसेमिक लोड निकालने के लिए उस फूड आइटम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स और उस फूड में मौजूद कार्बोहाइड्रेट की मात्रा की जानकारी होनी चाहिए। ग्लाइसेमिक लोड क्वांटिटी पर डिपेंड करता है। जैसे 100 ग्राम गेहूं का ग्लाइसेमिक लोड 52 है, जबकि 200 ग्राम गेहूं का ग्लाइसेमिक लोड 104 होगा। One glycemic load one gram sugar होता है। 100 ग्राम को स्टैंडर्ड वैल्यू मानकर ग्लाइसेमिक लोड निकाला जाता है। इसका फॉर्मूला है ग्लाइसेमिक लोड इक्वल टू जिस फूड का ग्लाइसेमिक लोड निकालना है उस फूड का ग्लाइसेमिक इंडेक्स इंटू उस फूड में मौजूद टोटल कार्बोहाइड्रेट डिवाइडेड बाय 100। मैंने पहले ही बताया जीआई की वैल्यू चेंज नहीं होती। 100 ग्राम फूड में मौजूद कार्बोहाइड्रेट को की वैल्यू टोटल कार्बोहाइड्रेट की जगह रखनी है। एग्जाम्पल से समझते हैं। 100 ग्राम फॉक्सटेल मिलेट का ग्लाइसेमिक लोड निकालते हैं। फॉक्सटेल मिलेट का जीआई 60 है, इसे मल्टीप्लाई करते हैं 100 ग्राम फॉक्सटेल मिलेट में मौजूद टोटल कार्बोहाइड्रेट से, जो 60 ग्राम है, डिवाइडेड बाय 100। ग्लाइसेमिक लोड 36 आया। यदि 50 ग्राम फॉक्सटेल मिलेट का ग्लाइसेमिक लोड निकालना हो तो कार्बोहाइड्रेट की मात्रा आधी करनी होगी। 100 ग्राम में 60 ग्राम कार्बोहाइड्रेट था तो 50 ग्राम में 30 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है। 50 ग्राम फॉक्सटेल मिलेट का ग्लाइसेमिक लोड 18 होगा। ग्लाइसेमिक लोड के आधार पर फूड आइटम्स को तीन भाग में डिवाइड किया गया है। 0 टू 10 लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले, ग्लाइसेमिक लोड वाले फूड, 11 टू 19 मीडियम ग्लाइसेमिक लोड वाले फूड, 20 और उससे ज़्यादा हाई ग्लाइसेमिक लोड वाले फूड। हेल्दी व्यक्ति को एक दिन में अपने भोजन का ग्लाइसेमिक लोड 100 से कम रखना चाहिए, जबकि डायबिटिक पेशेंट को पूरे दिन में उनके भोजन का ग्लाइसेमिक लोड 50 से कम रखना चाहिए। कम ग्लाइसेमिक लोड वाले फूड सभी के लिए अच्छे होते हैं। मैंने ग्लाइसेमिक लोड पर ब्लॉग भी लिखा है, जिसमें डेली बेसिस पर खाए जाने वाले फूड आइटम्स का ग्लाइसेमिक लोड चार्ट भी दिया है। आप मेरी website healthy Sansaar dot in पर जाकर पढ़ भी सकते हैं और ग्लाइसेमिक लोड चार्ट का पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस ब्लॉग का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, साथ ही कमेंट में, फर्स्ट कमेंट में भी इसका लिंक है। चार्ट में आप देखेंगे कि वेजिटेबल और फ्रूट्स के ग्लाइसेमिक लोड बहुत कम है।
डेयरी प्रोडक्ट और नॉनवेज का ग्लाइसेमिक लोड ज़ीरो से टू के बीच है, जबकि गेहूं का ग्लाइसेमिक लोड 52 है और ब्राउन राइस का 42। 100 ग्राम गेहूं के आटे से केवल चार रोटी बन सकती है। दो छोटी कटोरी चावल से 42 ग्लाइसेमिक लोड मिल जाता है। यदि हम पूरे दिन में आधा किलो सलाद जैसे गाजर, मूली, खीरा, टमाटर खाते हैं तो भी उनका ग्लाइसेमिक लोड पाँच से ऊपर नहीं जाता। आधा किलो यानी 500 ग्राम फ्रूट जैसे एप्पल, ऑरेंज, गुआवा, पापाया खाते हैं तो ग्लाइसेमिक लोड 15 के करीब पहुंचता है। केला और चीकू जैसे मीठे फल का ग्लाइसेमिक लोड 12 के अराउंड है। आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा ग्लाइसेमिक लोड गेहूं से हमें मिल रहा है। यदि अनाज बदल दिया जाए तो कई बीमारियां ठीक हो जाएंगी। गेहूं के जगह मिलेट को अपने फूड में शामिल कीजिए। एक आदमी के लिए 50 ग्राम गेहूं काफ़ी नहीं है, जबकि 50 ग्राम मिलेट एक व्यक्ति के लिए सफिशिएंट है। आहार में फल, सलाद और सब्जी की मात्रा बढ़ा दिया जाए तो ग्लाइसेमिक लोड बहुत कम हो जाएगा और डायबिटीज़ अपने आप रिवर्स होने लगेगा। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की है। यदि हाँ तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।